जिन्दगी में कभी कभी अपनों से हार ना सीखो, देख लेना जीत जाओगे तुम? जिन्दगी की राहों में जो मुश्किलों से लड़ा है, सफलता की रेस में वहीं आगे खड़ा है. कुछ भी संभव है, जब यदी आप में जुनून की आग और मेहनत का इंधन जल रहा है, तो लोगों के ताने तारीफों में बदल जाएंगी. डर से बड़ा कोई वाइरस नहीं और हिम्मत से बड़ी कोई वैक्सीन नहीं. जिन्दगी अगर खेल है, तो इसे जीतने का बस एक तरीका है कड़ी मेहनत. जिन्दगी को बहतर बनाने के लिए मेरे साथ क्या हो रहा है? सोचने के बजाए मैं क्या कर सकता हूँ? ये सोचिए. जिन्दा रहना है तो हालात से डरना कैसा, जंग लाजिम है तो, लशकर नहीं देखे जाते. रंग छोड़ते कपड़े और रंग बदलते लोग, कितने भी ब्रांडेड हो दिल से उतर ही जाते हैं. किसी गलत रास्ते पर तेजी से दोड़ने से बहतर है, सही रास्ते पर धीमे धीमे चले, सफलता असफलता दोनों अस्थाई हैं, ये आती जाती रहती है. लाइफ में तो निराशना हो, खुद करनी पड़ती है, सरकारी नौकरी की तैयारी लोग साथ कम, ताने मारने ज्यादा आते. जीवन में तीन मंत्र हमेशा याद रखो, आनंद में वचन मत दीजिए, क्रोध में उत्तर मत दीजिए, एस्टरिस्क दोख में निर्णय मत लीजिए, आपकी हार तब तक नहीं होती जब तक आप खुद से ना हारे. इतिहास गवाह है, सरकारी नौकरी मिलते ही लड़की अपने पंसत के लड़के को छोड़ देती है, बारिश गिरी और कानों में इतना कह गई कि गर्मी किसी की भी हो हमेशा नहीं रहती, मेरे बारे में जानने वालों सुनो, मैं खुद भी खुद से अंजान हूँ अब तक पिर तुमने मुझे कैसे जान लिया, मेरे वक्त में किस से बहुत सुने हमने, हमारे दौर में इतिहास लिखे जाते हैं, आज फिर से शुरू करदी किताबों से आशिकी, वो क्या है हमें मंजिल तक किसी के सहारे जाना है, वक्त बरबाद ना करें दिखावे में वरना मेशा जेब में रखना दिमाग में नहीं। सच है जनाब ना कोई स्कूल, ना कोई टीचर, फिर भी दुनिया का बेस्ट इंजीनियर, किसी भी कार्य में एक्सपर्ट बनने का एक ही तरीका है, हर दिन की प्रैक्टिस करो। संघर्षों की कहानी तो बाद में क्या होती रहेगी, दुनिया फिलहाल आपके जीतने का इंतजार कर रही है। जब तवज्जो ही नहीं तो फिर मौजूदगी किस काम की, हम मोहताज नहीं किसमत के हम अपने दम पर बहुत कुछ करना जानते हैं। पर शतरंज हो या फिर जिन्दगी जीतने के लिए धैरे रखना पड़ी डेथता है दोस्त। खोई हुई चीज अक्सर खूबसूरत लगने लगती है, जैसे वक्त और बचपन। कभी-कभी एक मिनट सोच कर किया गया फैसला जिन्दगी बदल देता है। इस जगत में कुछ तूटे या ना तूटे, लेकिन सबका घमंड एक दिन जरूर तूटता है, यही मनुष्य जीवन का सत्य है। सबको लड़ने ही पड़े हैं। अपने अपने युद्ध, चाहे राजा राम हो, चाहे गौतम बुद्ध, कहते हैं काला रंगा शुब होता है। पर स्कूल का वो ब्लैक बोर्ड लोगों की जिन्दगी बतल देता है। आज के जमाने में शुबचिंता कैसे होते जा रहे हैं। जो आपका शुबच होता देख, अंदर ही अंदर खुचिंतित होते जा रहे हैं। पूरी वीडियो इतने प्यार से पढ़ने के लिए आपका धन्यवाद।